स्वागत है आपका इस वीडियो में और यह वीडियो थोड़ी सी इंपोटेंट होने वाली है और इस वीडियो को जरूर एंड तक बोच कर लेना यह थोड़ी डिमांड पर वीडियो आईए आपके इसके अंदर क्या बताने वाला हूं इसके अंदर यही है अगर आप चैनल जब बनाते हो और आपके माइंड में यही रहता है कि किस तरह से में अपने 5000 स्क्राइबर से 4000 गंटे वोच टाइम कर लूँ और आप उस पर वीडियो भी डालते हो महीना और एक देड़ महीना वर भी करते हो तो कहीं ने कहीं आपको यह फील होता है कि यार सस्क्राइबर भी यूज भी नहीं आरे तो क्यों ना हम अपने करियर को लेकर के यूटूब को और थर्ड पार्टी अप्लिकेशन के थरू आप अपने चैनल को मॉनिटाइज भी करा ले तो तो आपको उस चैनल की वैल्यू नहीं पता चल पाएगी आपने कितनी महनत करी यह चैनल पर त मैं तो सिर्फ एक महीना वीडियो डाली 12-15-20 उसके बाद आपने सोचा भाई मैं टाइम वेस्ट नहीं करूंगा बचली से चैनल मॉन्टाइज कर लूगा थर्ड पार्टी अप्लिकेशन से यह किसी पैनल के तुरू ले लूँगा और फिर धिरे-दिरे वर्क करना सुरू तो आप उसकी चैनल के बिल्कुल भी वैल्यू नहीं कर पाओगे यह जो आपके माइन में आया था आरा वारा है यह वर्ड कभी मैं भी सोच था यार इतनी वीडियो डाल दी अगर जो आप मेरे चैनल पर जाकर देखोगे न हंडेड वीडियो आपको वापर मिल जाएंगी जो मैंने बगेर परमोशण के बगेर किको एनी घुकल एड रवर्ड के थुरु मैंने महापट डाली है एक वीडिजिए जो मैंदेर करने में कित एडिटिक करने में टाइम लगा है मैंने कितना इसको अप्लोड करने में मुझे कहीं न कहीं इसकी वैल्यू पता है ठीक है अगर आप एक महीने में एक महीने आपको चलाए वे हुआ और आपने दूसरे महीने अपने किसी पैनल के थूर्व आपने ये यूटूब का जो से मैंनत कर रहा हूं अच्छा कीवर्ट लगा रहा हूं अच्छी वीडियो दे रहा हूं अच्छा कॉंटेंट अच्छी एडिटिंग डाल चुका हूं मेरा फिर भी चैनल नहीं चल रहा उस वक्त आप थोड़ा सा यूज कर सकते हो उस वक्त थोड़ा सा अपना पर्मोशन कर सकते हो लेकिन स्टार्टिंग में नहीं अगर आप ने इस स्टार्टिंग में पर्मोशन किया अपना किसी थरड़ पार्टी एफ्लीक्शन के थुरू तो आपको चैनल के वैल्यू नहीं पता चलेगी आप चैनल पर कभी सीर्यस ही नहीं हो सकती हर कोई चाहता है जल्दी से जल्दी मेरा चैनल मॉन्टाइज हो जाए लेकिन अगर आप इतनी चल्दी चैनल को मॉन्टाइज करने की कोशिश करोगे यह मतलब यूटूब आपके इतनी जल्दी अल्गोरिफम समझ जाएगा कि हाँ बंदा रेगुलर काम कर रह कि वुण ने 5-6 महीने वर्क किया लिकिन नहीं रहे और आकर करे चले हजारोगों चैनल क्रेट होते हैं हर रोज लाखो चेनल्स बंद होते हैं हर रोज आप सोचते हो कि यार मैं अपने चैनल टेक में बना लेता हूं लेकिन यह प्या नाम रखाए क्या नाम रखाए किया मौझूद होते हैं, तो आप महाँ से demotivate हो जाते हो, कि भाई, मैं यार इतने बड़े-बड़े कीरेटर थे हैं, अगर जो मैं अपना टैक का चैनल सुरू करूँ हो, तो भाई, मैं तो किसी गिंती में भी नहीं आऊँगा, ये आपकी मैंन में याता है कि भाई, टैक्निकल तो मेरा चैनल तो नहीं चल पाएगा, तो आप demotivate हो जाते हो, लेकिन नहीं, अगर आपके पास टैक्निकल से related skills हैं, टैक्निकल से related knowledge है आपके पास, तो आप भाई, शुरू करो अपना, एक यूनिक नाम अपना शुरू करो यूनिक नेम से, यूनिक कॉंटेंट से, अगर आप सुरू करोगे अपने चैनल, तो मैं कह रहा हूँ, आपको ग्रोहने से कोई ही नहीं सकता, लेकिन अगर आपने पहले ही सोच लिया कि भाई, मेरे पास, मेरे टैक्निकल चैनल बनाना सोच रहा हूँ और वहाँ पर अलड़ी इतने लोग काम कर रहे हैं इतने बड़े-बड़े क्रियेटर सो हम तो वहाँ पर किसी गिंती में नहीं तो भाई बहुत गलती मतलब यह बहुत कहिने कहीं है इसका मतलब तो यह है अगर आप आज डी मोटिवेट हो गए तो आप लाइफ में भी आपको हर कोई देखना पसंद करेगा ठीक है और अगर आपके पास ओर भी बहुत सारे यूटूब पर आने के आइडियाज होते हैं कुछ इस्किल्स होती हैं हम आर्ट एंड क्राफ्ट बना सकते हैं कुछ सिलाई कड़ाई सिखा सकते हैं कुकिंग का चैनल बहुत बना सकत हो भाई इतने यूटूब पर वीडियो बनाने के तो भाई आप बनाओ मैं यह नहीं कहूंगो के आप रुको भाई कुछ ना कुछ करते रहो यार लाइफ के अंदर ताकि आपको कुछ टाइम के बाद यह ना फिलो कि हमने कुछ करा ही नहीं नहीं हो लेगिन लास्ट में कि आप कम से कम यह तो नहीं सोची कि नहीं किया था किंए हैं तो आपको कुछ करना बहुत जरूरी जरूरी है चुक्स सीथ हो हो जाता ना तो वह वह sır 가운데 उसको नॉलज नि है तो कि यह सी नहीं जो आप इस बहुत सारी स्टॉरिइस जैए जो फेल हैं आज के टाइम में वही मिलियन बिलियन आज के टाइम में हैं और जो पास हैं वह तो आप देखी सकते हो कहीं कहां हैं और जो एक फेलियर हैं वह कहां कहां जा रहे हैं जो मतलब बिल्कुल middle class family से बता हैं वहाँ से लोग उट उट के आ रहे हैं और इतना grow कर रहे हैं कि भाई शायद उन्होंने कभी सोचा भी था कि इतना कमा लेंगे वह तो भाई जब वह कर सकते हैं तो आप क्यों नहीं कर सकते हैं आप भी कर सकते हो अगर आप ने ठान ली कि ह आपको क्या सीखने को मिला मुझे कॉमेंट करके जरूर बताना और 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 भी मैं इसी तरह की वीडियो आपके लिए लेकर आता रहूंगा जिससे आपको कुछ नकुछ सीखने को मिले क्योंकि मैं यह बिन आपको हमेशा मैं हर वीडियो में बताता हूं कि जो मैंने वीडि डाल दी, नेक्स्ट वीडियो में मैं उससे बढ़िया करने की कोशिश करता हूँ, तो दोस्तों मैं आचा करता हूँ, आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज को लाइक, शेयर और चैनल को सस्क्राइब जुरू करते हैं, थेंक्यू ये ठाउसे बड़ियो अच्छी लगी लगी होगी होग Bluetooth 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 Bluetooth